मैं असाकत्ति हूँ कि एई सी कार्योग्रम के आच्छे परिणाम सामने आएंगे और विश्व विद्धालोई तारा उनकी जानकरी भी दी जाएगी आपके विश्व विद्धालोई के आसपास के छेत्र में आदिवासी समुदाई के लोग की कफी बड़ी संख्या है राज्य की लोगवग एक तिहाई आवादी जनजातिय समुदाई की है जनजातिय समुदाई की समुदाई की समुर्थी संस्कूर्तियों के से प्रकूर्ति के प्रति संबेदन सिल्ता समुतेक जीवन में समानता का भाव तो था मोहिलाओं की भागी दरी जीवनमुलों को शिखा जा सकता है इस विश्वविद्व लोईदरा भारोती और भासाओं में बुस्तों के प्रकाशित करने के प्रभापसाली योगदान दिया जा रहा है इसके लिए मैं बिश्चो विदार की टीम की सरहना चाहती। आतुनिक बिश्चो में जो अब्यक्ति, संस्थान और देश, बिज्ञान और टेकनोलोजी को आपनाने में तो था नवाचार या इनोवेशन में आगे रहेंगे वे अधीक प्रगति करेंगे। बिज्ञान और टेकनोलोजी के विगास में समुचित सुविधाओं, बातावरों और प्रसाहन का यगदान होता है। मुझे ये बताया गया है कि इस बिश्चो विदाले में आधुनिक प्रयोग सलाएं स्तापित की गई है। मुझे इहां स्तापित किये जा रहे हैं आक्सेलेंट और बेस्ट रिशर्च सेंटर के बारे में जानकर प्रसंता हो रही है। मैं आशा करती हूँ कि ये सेंटर उपयोगी अनुसंधान के मजधम से आपनी पेहचान दुनिया में लेहराएं पेहचान बनाएं। देवियों और सोजनों हाली में भारत ने चंदर जान ती अविजान को सफलता पूर्बग संपर्न किया। और सभयोगी अनुसंधान के मजधम से आपनी पेहचान दुनिया में लेहराएं पेहचान बनाएं। देवियों और सोजनों हाली में भारत ने चंदर जान ती अविजान को सफलता पूर्बग संपर्न किया। और सभी देशपासियों में उस्साह की लेहर दोड़ गई। उस्सफलता के पीछे वर्षों के परिश्रम से अरजित जग्यता तथा लख्यों के प्रति निष्टा तो थी ही। मार्गों में आने वाली रुकाबटों और उस्सफलताओं से हतस्षाइत हुए बिना आगे बढ़ते रहने की भावना भी थी। व्यक्तिकों जीवन में आगे बढ़ने का भी ये मूल मंत्रों है निरणत और परिश्रम से अरजित दख्यता लख्यों के प्रति निष्टा तथा ततकलिक चुनोतियों या अस्फलता से सीख लेकर आगे बढ़ते रहने का जज़वा हना चाहिए। राष्ट्यों और अंतराष्ट्यों प्रुष्ट भुमिका उदाहरन देगार में ब्यक्तिकों जीवन में उनकी सार्थकता को रेखांकित करना चाहूंगी। जो भी अंतराश्ट्यों निन्नों लिये जाएंगे उसमें भारत की भूमिका रहेगी। भारत द्वारा प्रस्तुत केएगे हाई साइन्स एट लोग पोस्ट के उदाहरों को देश विदेश में सराहा जाता है। अंतरीक और परमाणों विक्यान के छेत्र में भारत को कभी-कभी अंतराश्ट्यस्तर पर और सहजोग का सामना भी करना बढ़ रहा है। लेकिन तमाम चुनोतियों के वबजूद हमारे कर्मट पुग्यानिकों तो था इंजिनियरों ने भारत की साथ मोझभूत की। इसी प्रकार उच्यस्तरी अब्यक्तिकत यग्याता परापт करके आपसों सुमाज, राज और देश के महत्तपुलों निन नयों में भागितर कर सकते। लेकिन एसी यग्याता परापत करने की दिशामें औनेक चुनोतियों भी आएंगे। चुनोतियों की बीच अपसर उत्पन्न करना सफलता प्राप्ट करने का प्रोभावी तरीका है देवियों सोजोन राष्ट्य सिख्ञानेती 2020 मिट भारोतियों परमपुराओं से जुड़े रेकार जुबाओं द्वारा 21 सदी के चुनोतियों के अनुरूप विश्वस्तरियों दख्यान प्राप्ट करके लख्यों निर्धारित के आग्या है हमारी देश की परमपुराई अत्रन्त सम्रूथ है और उन्हें बचाय रखने में उन्हेक विभूतियों के संगर्सों और प्रयासों का अमिल्ल जगदान रहा है इस पिश्विताले के नाम का महत्तो इसलिए और भी अधिक बढ़ जाता है कि इसी छेत्र में अवत्रण करने वाले गुरू खासिदास जीने मन के मन के एक समान अर्था सभी मनिश्यों एक समान है का अमर और जिवन संदेश प्रभाहित किया था आज से लगभग 250 बस पहले उन्होंने बंचीतों, पिछडों और मोहिलाओं की समान्ता के लिए समाज सुधार का बीड़ा उठाया था समान्ता और समाजिक सम्रश्टा के उन आदर्शन पर चलकर ही आज के जुआ संबेतन सिल्ता के साथ सोब की हीत के पारे में सोच सकते ही और स्रेश्टोत और समाज का निर्मान कार सकते प्यारे विद्धात्यों, राहिपूर का हावायार्डा स्वामी विवेकानन्दो के गोरव सली नाम से सुषभी थे स्वामी जी लोगों को घोई मुक्त रहने की सलहार देते थे उन्होंने खेल कूद और सारीरिक स्वास्त के महत्तों को भी रेखांकित किया था स्वामी जी आत्म विश्वास की प्रतिमूर्थी थे बर्ष अठारा सो तेरा नवे के विश्व और ततकलीन भारत के बारे में सची स्वामी जी ने उस बर्ष सिकाम को में भारत के संस्पूति की स्रेष्टता का जोईगोस किया था और विश्व समुदाय का संमान और जीद किया था इस मोई भारत में गुलामी की मानसिक्ता आपने चरम सिमा पर थे समराजो बाद तो था पश्ची में देशो का संपून बिजर्ष था तो था एसिया के लोग हिंता की भावना से ग्रस थे एसे वैसिक बतापरण में स्वामी विवेका नंद ने विश्चो समुदाय में भारत का गोरोब बढ़ाया आज की जुआ फिडिको जिस वैसिक परिवेस में आगे बढ़ना है उससे भारत की स्थिति बहुत मजभूत है तो था बिश्चो समुदाय के अगरणी राष्ट्र में हमारी गन्ना होती है स्वामी विवेका नंद की अध्भूत उदाहरों से प्रणा लेकार आज की पिडिको भारत का गोरोब बढ़ाना है देश की समावसी सम्रुद्धी के नेई उच्चाई तो ले जाना है हम उस्चों बनाते थे सभी देशवसीयों ने हार गया त्रिरोंगा उहियान में उस्चाहो कुर्वग भागे दरिखी थी अब हमारा त्रिरोंगा चान तो पहुंच गया है चान की सतह पर भारत ने सीवशक्ति की उर्जा पहुंच आई है विद्धात्यों सोहित आसपास के लोगों की भागे दरी को प्रसाहित करते हुए इस अइतिहासिक उपलब्धी के विशववपर, विशवविद्धालोईदरा, ज्यानवर्धग, कार्यक्रों और प्रतिजोगिताओं का आयोजन करना चाहिए इशा करने से समाज में वग्यानिक दुस्तिकोल यानि साइंटिफिक ट्यंपर का विगास होता है वग्यानिक दुस्तिकोल का विगास करना हमारे सांभीधान में बताए गे मूलक और टव्यों में सामील है हमारे देश अमुरुदकाल के आरंबिक चरण में है अमुरुदकाल को तबकाल है योदि प्रोत्येक नागरी पिसेश कर हमारे जुबा संभिधान में उल्ले कीत मूल को तबक्या पालन करेंगे तो हमारे देश के समोगरो विकास को गोती जरूर मिलेगी प्राप्त करने के लिए मैं आप सब को फीर एक बार बदाई देती हूँ मैं आप सब के सुननी भविश्ब के लिए आसिर बात देती हूँ बहुत बदाई, भर्नवाद, जोई ही, जोई हारा गुरु गासिदास, महां संकेना